मैं हूं Ankit Avasthi. आप हैं मेरे साथ में एक ऐसे विषय पर चर्चा करने के लिए जो कि आप लोगों को बहुत सारी भ्रांतियां दूर करने वाला है। बहुत सारे ऐसे जो हमारे दिमाग में एक प्रकार से सरकार, सरकार की नीतियों और उनको लेकर के जो विचारधाराएं रहती हैं उन पर आपके बहुत सारे क्लैरिटी ऑफ थॉट्स जरूर लाकर देगा। इस सेशन को आपने एंड में कंक्लूड कर देना चाहिए। जब आप देख लेंगे उसके बाद अपने द्वारा कमेंट्स करके जरूर बताइएगा क्या था आपके सोच में और इस सेशन को देखने के बाद आपको क्या नया पता चला। आज के सेशन में हम चर्चा कर रहे हैं कि क्या Online Games को, जिन्हें भारतवर्ष के अंदर लोग अलग-अलग प्रकार से देखते हैं, कुछ लोग उन्हें जुआ मानते हैं, कुछ लोग उन्हें सट्टा मानते हैं, कुछ उन्हें वाकई में गेम ऑफ स्किल मानते हैं, उन गेम्स को लेकर के सरकार की मंशा क्या है ये आज पब्लिक हो गई है। सरकार क्या सोचती है, क्या भविष्य में Online Games को लेकर सरकार सख्ती बरतने जा रही है या फिर Online Games के दम पर सरकार धन कमाने के बारे में सोच रही है। सारी बातें आज के सेशन में आपसे चर्चा करेंगे। एक एक करके Online गेम से जुड़े हुए सबसे पहले आपके सामने वो मसले रखे जाएंगे जिन्हें जानते हुए, जिन्हें देखते हुए आपके साथ या आपके जानने वालों के साथ या आप जिस समाज में रहते हैं वहां पर अगर कोई फ्रॉड हुआ तो आपने उसे कैसे लिया। पहले कुछ घटनाएं बताते हैं। फिलहाल के लिए हेडलाइन केवल यह है कि भारत सरकार ने एक ड्राफ्ट पॉलिसी अभी सबके सामने रखी है, उस पर आज हमारी चर्चा होगी। लेकिन उससे पहले आपको Online Games क्या हैं उनके बारे में थोड़ी सी बेसिक जानकारी जो आपके पास ऑलरेडी है उसके बारे में और दे देते हैं। आप यहां पर कुछ एग्जाम्पल्स देख रहे हैं, किसी का नाम विन बिग है, किसी का नाम कैप्टन है। ये हमने रैंडम कोई इमेज उठाकर ले ली है। इस तरह का जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होता है उसमें आपके सामने ऑफर दिया जाता है कि दो लोग लूडो खेल रहे हैं। लूडो खेलते समय उसमें आपसे यह कहा गया कि आपको अगर खेल खेलना है तो इसमें मजा तब है जब आप थ्रिल के साथ खेलें। थ्रिल का मतलब जीतने हारने पर पैसे मिले। जीतने हारने पर पैसे मिले तो आपके पेटीएम को, आपके यूपीआई को कनेक्ट कर दिया गया है और कनेक्ट करके आप इसमें इतना पैसा लगाइए। अगर आपको ये गेम खेलना अच्छे से आता है तो इसमें आप पैसा जीतिए और घर जाइए। ऐसा करके भारत में कितने लोग इन्वॉल्व हैं ये आज आपको जानकारी पता चलेगी। और इतना ही नहीं, भारत सरकार के सपने क्या हैं, जिस चीज को आप जुआ, सट्टा या ऑनलाइन बैटिंग समझते हैं वो असल में भारत सरकार की नजर में क्या है, हम आपको वहां लेकर चल रहे हैं। और आप जिन नंबर्स को रट रट के खुश होते हैं कि हाँ देश के अंदर इतने यूनिकॉर्न बन गए हैं, उन यूनिकॉर्न के पीछे की कहानी क्या है वो भी आज हम आपके सामने रखने वाले हैं। जरा आइए और इसको लेकर के जो अपनी सोच है उससे थोड़ा सा डेविएट होकर इन चीजों को सुनने का प्रयास करिए। तो आपके सामने यहां पर ये जो चीज मैंने दिखाई, ऐसे ही आपके दिमाग में बहुत सारे फैंटेसी एप्लीकेशंस, जिन्हें फैंटेसी आप बोलते हैं, लेकिन ये एप्लीकेशंस अपने आप को गेम ऑफ स्किल बोलते हैं। गेम ऑफ स्किल का अर्थ हुआ कि आपको खेलना आता है तो आप खेलिए। आपको पता है कि हाँ, इतने प्लेयर्स की परफॉर्मेंस अच्छी चल रही है, इन परफॉर्मेंस के दम पर हम इस खेल को खेलेंगे और हमारे खेल के अंदर जो स्कोर बनेंगे उस आधार पर हम गेम जीत सकते हैं। अगर गेम जीतने के चांसेस आपको हैं तो इसको ऑनलाइन गेम कहा गया। ऑनलाइन गेम का सबसे अर्थ जो शाब्दिक है वो ये है कि आप फिजिकल वर्कआउट नहीं कर रहे हैं। अभी तक हमारे लिए गेम्स आउटडोर और इंडोर दो प्रकार के हुआ करते थे, लेकिन हाँ, उसमें आप फिजिकली इंटरेक्ट जरूर करते थे, घर के अंदर और घर के बाहर। इस प्रकार के गेम्स हमारे मन में अब तक रहे हैं। एक अब नए वर्ड में हमारी एंट्री हो चुकी है जिसको लेकर समाज दो प्रकार की प्रतिक्रियाएं रखता है। नया वर्ड क्या है कि अब गेम आउटडोर और इंडोर से भी आगे आ चुका है और वो आपके मोबाइल में आ चुका है, वो आपके इलेक्ट्रॉनिक गैजेट में आ चुका है। और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट में आकर के अब वो आपको और थ्रिल या डोपामाइन लेवल इंक्रीज कर रहा है जब उसमें पैसा जोड़ दिया जा रहा है। इस बात को सरकार भी समझ चुकी है, लेकिन आप लोगों ने जो समझा, जो मार्केट में खबरें हैं उनकी भी चर्चा की जाती है। सामान्यतया इस तरह की खबरें जैसे ही आती हैं, समाज में एक ऐसा मैसेज जाता है कि पता नहीं ऑनलाइन गेम के नाम पर क्या-क्या हो रहा है। जैसे ऑनलाइन फ्रॉड का एक केस है वर्ष 2022 में 2 अगस्त का, कि ऑनलाइन गेम के चक्कर में एक व्यक्ति ने 27 लाख रुपए गंवा दिए। ऐसा ही एक केस है, ऑनलाइन गेमिंग के जरिए करोड़ों की ठगी करने वाला एक व्यक्ति दबोचा गया, जो रुपयों को क्रिप्टो करेंसी में बदलकर भेजता था दुबई। ऐसे लोग भी हैं, ऐसे भी हैं कि जिन्होंने ऑनलाइन गेमिंग के नाम पर 60 लाख रुपए की धोखाधड़ी की। इस तरह की जब सुर्खियां हमारे सामने आती हैं तो निकलकर ऐसा आता है कि यार कुछ ना कुछ बड़ा फ्रॉड है जो हमसे छुपाया जा रहा है। सरकार कहती है अरे नहीं भाई, बड़ा फ्रॉड नहीं है, बहुत अच्छे से स्किल का गेम है। लेकिन ये स्किल का गेम और वर्सेस फ्रॉड, इसी में जनता बटी हुई है, क्योंकि न्यूज दोनों तरह की मार्केट में है। न्यूज आती है मार्केट में कि सिक्स ऑनलाइन गेमिंग कंपनी ने 1100 करोड़ रुपए चाइना और हांगकांग में भेज दिए, ऐसा एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने कहा है। यह खबर आती है अक्टूबर 21 2021 में। यानी ये खबरें कई प्रकार की विचारधाराएं हमारे सामने लेकर आती हैं। लेकिन क्या आपको पता है इन सबके पीछे का सबसे बड़ा कारण क्या है? इन सबके पीछे का सबसे बड़ा कारण है कानून का अभाव होना। गेम अच्छा बुरा सही गलत ये तो आपके ऊपर है। आज समाज में हमारे जिसमें हम रहते हैं उसमें अधिकांश राज्यों में शराब की दुकानें खुली हैं, सिगरेट दुकानों पर बिक रही है, तंबाकू दुकानों पर बिक रही है। सरकार उनके ऊपर बैन नहीं लगाती। नहीं लगाती इसका अर्थ यह नहीं कि सरकार आपसे यह कहती है कि आपको पीने के लिए इंसिस्ट किया जा रहा है।
बकायदा सरकार की दुकानों के आगे विज्ञापन लगाती है कि हाँ ये सरकारी दुकान का ठेका है, शराब का ठेका है, आपका मन करे तो आप लीजिए, क्योंकि सरकार को उससे राजस्व की प्राप्ति हो रही है। एग्जैक्टली ऐसे ही ऑनलाइन गेम, अगर कहीं पर कोई स्टेडियम में क्रिकेट खेला जा रहा है, सरकार आपसे यह नहीं कहती कि आप जाकर वहाँ टिकट लेकर गेम देखने जाइए, क्योंकि वो भी आपकी समय की और पैसे की बर्बादी है। मजा आपको आ रहा है, आपने ऑफिस से छुट्टी ली है, आपने अपना पैसा खर्च करके स्टेडियम का टिकट लिया है, आपने ऑनलाइन subscription लेकर के हॉटस्टार पर मैच देखा है, ये आपका अपना फन है। अब जब आपका अपना फन आता है तो आपके मूल अधिकार आड़े आ जाते हैं। जी हाँ साथियों, आपके मूल अधिकारों में स्वतंत्रता के अधिकार आड़े आ जाते हैं। आर्टिकल 14 हो या आर्टिकल 19 हो, या आपके बीच में आकर के आपके खेल के, आपके मनोरंजन के साधनों में स्वतंत्रता की बाधा बन जाते हैं। और ऐसी स्थिति में आप ही नहीं, कोर्ट्स तक कंफ्यूज होती हैं। आपको एक बार का वाकया बताते हैं साथियों, पैंसठ परसेंट इंडियंस से जब एक सर्वे कराया गया और पूछा गया कि वो फैंटेसी स्पोर्ट्स को क्या मानते हैं, पैंसठ परसेंट ने कहा हम इसे गैम्बलिंग मानते हैं, जुआ मानते हैं। ये क्या था फैंटेसी? फैंटेसी का अर्थ हुआ कि आप लोगों को ये फील कराया गया कि आप खुद क्रिकेट खेल रहे हैं। फील कैसे कराया गया? ऑनलाइन। जैसे आपको बताया गया कि आपकी अपने 11 लोगों की टीम है, आप उनसे प्ले कराइए और उनके थ्रू आप रियलाइज करिए कि वो कैसा खेल रहे हैं। आप अपने आप को फील करिए कि आपकी टीम खेल रही है। पैंसठ परसेंट लोगों ने इसे गैम्बलिंग माना। यह एक कंपनी का सर्वे था। इस सर्वे में पैंसठ परसेंट लोगों के अंदर से पचानवे सौ सात रेस्पोंडेंट ने यह स्वीकार किया कि ऑनलाइन स्पोर्ट्स आर गैम्बलिंग और गेम ऑफ चांस विद रिस्क, यानी कि ये गेम ऑफ चांस है, जीत गए तो जीत गए, अदरवाइज हार गए। लेकिन यही बात जब कोर्ट में पहुँची तो यह जानकारी सिद्ध नहीं हो सकी, क्योंकि असल में जो शब्द गेम बना है वो गेम अपने आप में ही अनिश्चितता से बना है। असल में गेम है क्या? अगर गेम में सब कुछ प्रिडिक्टेबल होने लगे तो शायद गेम की महत्व ही खत्म हो जाए। आप क्रिकेट देखने बैठे या खेलने जाएँ, दोनों ही स्थिति में प्रिडिक्टेबल कुछ भी नहीं होता। चाहे फिर टीम में आपके पास सचिन, सहवाग, तेंदुलकर, जो भी आपको बेस्ट खिलाड़ी लगे वो हो, या फिर कोई अंडरडॉग टीम हो, आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि किस गेम के अंदर क्या होगा। गेम में तो गेम बाई चांस होता ही है, लेकिन अनुभव के आधार पर आप जब ये कहते हैं कि इस पिच पर बॉल इतनी तरह की गिरेगी, इस पिच के ऊपर इस तरह से बॉल स्विंग करेगी, ये एक्सपीरियंस है जिनमें चांस नहीं लगता।
इसके आधार पर इसे गेम ऑफ स्किल कहा जाता है। आप और हम क्या सोचते हैं, ये बातें सरकारें और कोर्ट भी सोचती हैं। तभी तो कर्नाटका हाई कोर्ट ने इस चीज के, कर्नाटका सरकार ने इस चीज के ऊपर एक एक्ट पारित कर दिया जिसका नाम था कर्नाटका पुलिस अमेंडमेंट एक्ट 2021, जिसमें साफ-साफ कर्नाटका सरकार ने ऑनलाइन गैम्बलिंग और स्किल बेस्ड गेमिंग प्लेटफॉर्म पर बैन लगा दिया। जैसे ही 2021 में इस पर बैन लगाया, मामला कर्नाटका हाईकोर्ट पहुंचा। मामला जब कर्नाटका हाईकोर्ट पहुंचा तो कर्नाटका हाईकोर्ट ने फरवरी 2022 में इस बात को यह कहते हुए रद्द कर दिया, या कर्नाटका सरकार के फैसले को यह कहते हुए रद्द कर दिया कि गेम हमेशा स्किल के होते हैं और इस वजह से ये कोई बैटिंग गेम नहीं है, ये गेम ऑफ स्किल है। अब जिन्हें आते हैं उनके लिए गेम ऑफ स्किल है, जिन्हें नहीं आते उनके लिए तो हर चीज गेम ऑफ चांस है। सच्चाई भी है, अगर आपको कार चलाना नहीं आता तो आप कार से अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच जाएंगे, ये बाई चांस ही संभव है, अदरवाइज तो आपको नुकसान ही होगा। ऐसी स्थिति में कर्नाटका हाईकोर्ट ने यह कहते हुए इस बात को पूरी तरह खंडित कर दिया और ऑनलाइन गेमिंग को अलाउ कर दिया। घटना आगे बढ़ती है। यहां पर कई तरह के तर्क वितर्क कर्नाटका हाईकोर्ट में दिए गए, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट तर्क था आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 के तहत दिया गया तर्क। आर्टिकल 19 में जहां इस बात को कहा गया कि यह ट्रेड और कॉमर्स पर फंडामेंटल राइट देता है, वहीं आर्टिकल 21 में यह लिबर्टी और प्राइवेसी देता है, यानी व्यक्ति को अपने हिसाब से कुछ भी करने का अधिकार होना चाहिए। कोई बात नहीं, इन तमाम चीजों को सुनते हुए कर्नाटका सरकार पहुंच गई केंद्र के पास और कहकर पहुंची कि सर Online Games को लेकर कोई कानून बनाइए। उम्मीद करके तो ये गए थे कि सरकार शायद Online Games को बंद करा देगी, लेकिन उन्हें क्या पता था कि सरकार तो इनसे बहुत ऊंचे सपने देखकर बैठी है। कैसे सपने, आइए बताते हैं। साथियों, हमारी IT ministry ने हाल ही में एक ड्राफ्ट अमेंडमेंट लॉन्च किया है जिसमें ऑनलाइन गेमिंग को लेकर रूल्स बनाए जा रहे हैं। यानी ऑनलाइन गेम अब सरकार खुद अपने इन कानूनों के माध्यम से ऑथराइज करने जा रही है। तभी तो हमने आपको आज के थंबनेल में दिया था कि क्या Online Games अब मेन स्ट्रीम गेम्स हो जाएंगे। लगता तो यही है। जिस प्रकार से आज के समय में सोशल मीडिया, जो कि एक समय तक मीडिया के पैरेलल चल रहा था, मीडिया जिसे मान नहीं रही थी, आज वो मेन स्ट्रीम मीडिया का हिस्सा हो चुका है। आप जानते हैं सरकारों में सूचनाएं सबसे पहले सोशल मीडिया पर दी जाती हैं, उसके बाद प्रिंट मीडिया अथवा वर्चुअल मीडिया पर आती हैं।
आज सोशल मीडिया पर आप सब लोग ट्विटर के माध्यम से सरकार के या अंतर्राष्ट्रीय किस्सों को सुनते और देखते हैं। आपके अखबार में या फिर आपके आपके जो वीडियो मीडिया है उसमें शायद वो बहुत देर बाद आती है। एग्जैक्टली ऐसे ही सरकार ने सोशल मीडिया को जिस प्रकार से आईटी रूल्स में बांधकर उसकी डिग्निटी को इंटीग्रिटी के साथ जोड़ दिया, एग्जैक्टली वैसे ही अब Online Games के लिए भी कानून बनाए जा रहे हैं और वो कानून आप सबकी सलाह के लिए ओपन किए गए हैं। आपसे राय मांगी गई है कि आप इन Online Games के लिए क्या कानून में इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट चाहते हैं। आइए मैं आपको थोड़ा आगे लेकर चलता हूं। तो सरकार के द्वारा draft rule for online gamings, what are the regulation government has released and why. सरकार क्या तो रेगुलेशन लेकर आ रही है, क्यों लेकर आ रही है, इनके बारे में अब हम चर्चा करते हैं। साथियों, ministry of electronics and IT that is MeitY ने हाल ही में draft rule for online gaming release किए हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात रखी गई है कि जिस तरह से सोशल मीडिया पर चेक एंड बैलेंसेस रखे जा रहे हैं, ऐसे ही अब ऑनलाइन गेमिंग पर एक सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी बनाई जाएगी। अब आपके दिमाग में बड़ा प्रश्न बन रहा होगा, बहुत सारी उलझन आ रही होगी, यार ये तो हम लोग तब से कह रहे थे गैम्बलिंग है, गैम्बलिंग है, सरकार ये क्या कर रही है? जनाब, सरकार इसे रेगुलेट कर रही है। जिस तरह से और गेम्स हैं वैसे ही इसे भी एक गेम बनाया जा रहा है। Self regulatory body, mandatory know your customer norms for verification. मतलब समझते हैं, इसका मतलब यह हुआ कि यदि अब आप ऑनलाइन गेम खेलते समय अपना अकाउंट बनाएंगे तो उसमें आपको एक एक चीज वेरीफाई करवानी होगी। आप कौन हैं, आपका अकाउंट नंबर क्या है, आपका एड्रेस क्या है, आपकी सारी डिटेल्स जिस तरह से आप बैंक अकाउंट पर वेरीफाई करते हैं, वैसे ही ऑनलाइन गेम खेलते समय यदि आप पैसे लगाकर खेलते हैं तो नो योर कस्टमर जैसे बैंक करती है, ऐसे ही अब गेम खिलाने वाली कंपनियां करेंगी। ये ड्राफ्ट रूल्स में प्रावधान है। ऐसे ही एक grievance redressal mechanism, sometimes game खेलते समय आप लोग ऐसा फील करते हैं कि आपके पैसे कहीं डूब गए या फिर किसी फर्जी एप्लीकेशन में पैसे लगा दिए, पता ही नहीं चलता कौन सी कंपनी सही है कौन सी खराब है। ऐसी स्थिति में ग्रीवांस रिड्रेसल यानी आपके शिकायत को सुनने के लिए पूरा एक मैकेनिज्म बनाया जाएगा। और इस पूरे काम को करने के लिए ऑनलाइन गेमिंग में ministry of electronics and IT ने ड्राफ्टिंग करके अपना ड्राफ्ट मंडे को रिलीज कर दिया। Online game will have to register with a self regulatory body. Only games cleared by the body will allow to legally operate in India.
यानी जो भी गेम्स सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी के साथ कनेक्टेड होंगे वही इंडिया के अंदर ऑपरेट होंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे सोशल मीडिया के साथ किया गया था। Online companies will not be allowed to engage in betting on the outcome of games. Game का परिणाम क्या होगा, कौन जीतेगा कौन हारेगा, इस आधार पर कोई भी गेम नहीं खिलवाएगा कि श्रीलंका और इंडिया के मैच में कौन जीतेगा, इस आधार पर कोई भी, यानी कि रिजल्ट क्या होंगे इसके आधार पर कोई भी गेम नहीं खिलवाएगा। तो फिर क्या होगा, परफॉर्मेंस किसकी क्या रहेगी, ये आपका प्रेडिक्शन हो सकता है। यानी Online Games में गेम्स ऑफ स्किल आगे आएंगे, ये सरकारी दावा है, ये सरकारी ड्राफ्ट है। Minister of state for electronics and IT Rajeev Chandrasekhar ने हाल ही में कहा कि अराउंड 40 से 45% ऑफ गेमर इंडिया के या तो बच्चे हैं या वो महिलाएं हैं। ऐसी स्थिति में गेमिंग इकोसिस्टम सेफ रहे, यह हमारी जिम्मेदारी है। इतना ही नहीं, online gaming a very important piece of the startup ecosystem. यही पॉइंट मैं आपके सामने लाना चाहता हूं। गेमिंग जो है वो इस समय जो हमारे देश का स्टार्टअप इकोसिस्टम है, जिससे सरकार को उम्मीद है कि यह एक दिन एक ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनेगा। कौन? स्टार्टअप इकोसिस्टम, उसमें बड़ा हिस्सा Online Games का है। आप में से शायद ही बहुत से लोग जानते हो कि आज हम जब प्राउडली कहते हैं कि इंडिया में मोदी जी कहीं भी जाते हैं, एससीओ की समिट में जाते हैं, कहते हैं हमारे देश में 100 से अधिक यूनिकॉर्न हैं, अर्थात 1 बिलियन डॉलर से बड़ी कंपनियां हैं, वहां पर इन ऑनलाइन गेम कंपनियों का नाम भी शामिल होता है। और ऐसी स्थिति में सरकार पूरी तरह यह आश्वस्त है कि आने वाले समय में हम government will work hard to ensure all opportunities are provided to Indian startups, यानी इंडियन स्टार्टअप्स को जो भी अपॉर्चुनिटीज चाहिए हम वो उपलब्ध कराने का पूरा प्रयास करेंगे। साथियों, आपके सामने एक तस्वीर साझा करता हूं। इस तस्वीर के अंदर आपके सामने इंडिया के उन यूनिकॉर्न्स की तस्वीर है जो कि 1 बिलियन डॉलर से ज्यादा की वर्थ रखने वाले स्टार्टअप्स हैं। इनमें बहुत सी कंपनियों के नाम हैं, इंक्लूडिंग unacademy, जिसके आप प्लेटफॉर्म पर इस समय देख रहे हैं, वो भी एक यूनिकॉर्न स्टार्टअप है। लेकिन इसके अलावा भी जो जैसे ये यहां पर आपको unacademy दिखाई दे रहा होगा, शायद बहुत ही छोटा सा दिख रहा है यहां पर, ऐसे ही आपको यहां पर ड्रीम 11 दिखाई दे रहा होगा। ड्रीम 11 भी आप Online Games के लिए देखते हैं। इसी के जस्ट बगल में गेम्स 24/7 दिखाई दे रहा होगा, जिसका माई 11 सर्कल या रमी सर्कल गेम आता है। आप में से बहुतों ने शायद खेला होगा या देखा होगा। ऐसे ही एक गेम है जिसका नाम है MPL, अगर आपने नाम सुना हो, वो भी इन्हीं यूनिकॉर्न कंपनियों के अंदर शामिल है। यानी कुल ये रहा एमपीएल, यहां देखिए ड्रीम इलेवन, गेम 24/7, एमपीएल, ये वो तीनों कंपनियां हैं जो कि इस समय देश के अंदर यूनिकॉर्न कंपनियों में शामिल हैं। ये जो गेम 24/7 है, इसी का माई इलेवन सर्कल है, यही रमी सर्कल और माई इलेवन सर्कल गेम खिलवाता है। कुल मिलाकर मतलब क्या है? कुल मिलाकर मतलब यह है कि देश के यूनिकॉर्न इकोसिस्टम के अंदर जिनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है वो ये सब स्टार्टअप्स हैं, और ये स्टार्टअप्स देश को रेवेन्यू अर्न करके दे रहे हैं। सरकार इसीलिए इन्हें और मजबूत करना चाहती है। साथियों, रेवेन्यू जो इंडियन मोबाइल गेमिंग इंडस्ट्री से एक्सपेक्ट किया जाता है वो 2025 तक 5 बिलियन डॉलर का है। इनसे रेवेन्यू 5 बिलियन डॉलर का एक्सपेक्ट किया जाता है। अगर ग्रोथ की बात की जाए तो आप इससे अंदाजा लगाइए कि देश में 2017 से 20 के बीच में 38%, ये कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट बता रहा हूं मैं, 38% की दर से इंडिया में ऑनलाइन गेम बढ़े हैं। वहीं 8% की दर से चाइना में और 10% की दर से यूएस में बढ़े हैं। इंडिया के अंदर यदि इसका अंदाजा लगाया जाए तो आने वाले 2024 तक एक सौ तिरपन बिलियन रुपए ऑनलाइन गेमिंग से जनरेट होंगे, ऐसा सरकार को उम्मीद है। दुनिया के टॉप 10 गेमिंग मार्केट की बात करें तो उसमें चाइना नंबर 1, फिर यूएस, फिर जापान, साउथ कोरिया, यूके और फिर इंडिया का नाम निकल कर आता है। ऑनलाइन गेम में वर्तमान में जो ड्राफ्ट जारी किया जा रहा है उसमें जो नियम बनाए जाएंगे उनमें एआई, वर्चुअल रियलिटी, मेटावर्स आदि इन सबको शामिल करते हुए सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी का निर्धारण किया जाएगा। गेमिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को महिलाओं और बच्चों के लिए सुरक्षित बनाया जाएगा। अब इसमें कौन से कौन से गेम्स रिकवर किए जाएंगे तो उनके अंदर online games को इसमें कवर करने की बात की जा रही है। Online real money games are covered within proposed amendments, अर्थात यहां से आगे यदि कोई भी व्यक्ति ऑनलाइन गेम खेलता है और यदि वो पैसे लगाकर गेम खेलता है, अपने अकाउंट से पैसे लगाकर गेम खेलता है, तो वो प्रॉपर तरीके से अपना कस्टमर वेरिफिकेशन करा करके ही इस काम को अंजाम दे पाएगा। यानी कि इस तरह की कंपनीज, चाहे वो my eleven circle, dream one, MPL, ये जितने भी कंपनी हैं जिनमें ऑनलाइन का KYC होता है, वो अपने प्लेटफॉर्म पर लोगों को गेम खिलवा पाएंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होने जा रही है? Self regulatory body. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज KYC. तीसरी इंपॉर्टेंट चीज रैंडम नंबर जनरेशन सर्टिफिकेट। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है साथियों। इसमें क्या होने जा रहा है, समटाइम्स ऐसा होता है जैसे माई इलेवन सर्कल का एक विज्ञापन है कि एक रुपए के अंदर आईफोन जीतो। ये क्या है? यदि समटाइम्स इसको देखा जाए तो ये लगता है लक से लकी ड्रॉ निकला है, लेकिन किसी किसी बार ये आरोप लगता है कि साहब क्या पता किसी अपने ही आदमी को एक रुपए के अंदर माई आईफोन पकड़ाया जा रहा हो।
ऐसी स्थिति में यहां पर इस बात का निर्धारण करने के लिए भी प्लेटफॉर्म के ऊपर जो इस तरह के कार्ड गेम अफोर्ड करता है, इनके लिए कुछ नंबर दे दिए जाएंगे, रैंडम नंबर जनरेशन सर्टिफिकेट्स दिए जाएंगे, जिससे यह बात कंफर्म हो सके कि यह चीज प्रिडिक्ट नहीं की जा सकती कि यह किसे मिलेगा। क्योंकि समटाइम्स क्या होता है कि भाई साहब इसको मिल रहा है, यानी कि कंपनी ने पहले से ही डिसाइड कर रखा होगा, इसको कार देनी है, कंपनी ने पहले से ही डिसाइड कर रखा होगा, अपने ही लोगों को उपहार मिल रहे होंगे। इसके लिए proper random number generation certificate system लागू किया जाएगा। इतना ही नहीं, नो बोट सर्टिफिकेट भी कंपनी को देना पड़ेगा, यानी कि जबरदस्ती आप दिखा नहीं सकेंगे कि हमारे इतने लोग खेल रहे हैं। इसके साथ साथ बैटिंग के ऊपर रेस्ट्रिक्शन रहेगा, यानी रिजल्ट के ऊपर कोई बैट नहीं कर सकेगा कि कौन सी टीम जीतेगी, इस पर कोई बैट नहीं लगा पाएगा। इसके साथ साथ ये जितनी भी कंप्लायंसेस हैं कि आपको रिड्रेसल मतलब ग्रीवांस रिड्रेसल की पूरी मैकेनिज्म बनाकर चलनी होगी। अब यह काम कहां हो रहा है, कैसे हो रहा है, तो मेटी ने आप सबसे जनवरी 17 तक अपने कमेंट्स मांगे हैं। कहां पर मांगे गए हैं? तो ये राजीव चंद्रशेखर जी हैं, इन्होंने बकायदा आपके कमेंट्स मांगे हैं innovation innovate India dot my G O V dot India पर। आपसे कहा है कि हम ड्राफ्ट कर रहे हैं कुछ अमेंडमेंट्स को Online Games के लिए, आप सबके कमेंट्स आमंत्रणीय हैं। तो हमने आपके सामने लिंक शो कर दिया है। आप में से जो भी लोग अपने अपने लेवल के ग्रीवांसेस रखते हैं, ग्रीवांसेस से मतलब यदि कभी कोई ऑनलाइन गेम के बारे में कोई चर्चा भी करता है तो उस पर आप टूट कर पड़ते हैं। यदि आपके मन में ऐसी कोई भी बातें हैं तो आप आराम से जाइए, सरकार आपको मौका दे रही है, आप अपनी बातें यहां जाकर के प्रॉपर तरीके से रखें। सरकार ने आपके लिए 17 जनवरी 2023 तक का समय दिया है, आप प्रॉपर तरीके से यहां पर अपनी बातें रख सकते हैं। यह पूरी जानकारी है, आप इधर देख सकते हैं। gov.meti के ऊपर आपसे सारी जानकारियां मांगी गई हैं, जिन्हें जो भी अपने सजेशंस देने हैं वो जाकर यहां पर सजेशंस दे सकते हैं। ठीक है, लोगों ने कैसे रिएक्ट किया इस बात के ऊपर, ऑब्वियस सी बात है जो स्टार्टअप इकोसिस्टम के लोग हैं वो इस बात की तारीफ करेंगे, और इसी तारीफ के अंदर जो भी फैंटेसी के क्रिकेट मतलब जो लोग हैं, जैसे साई श्रीनिवासन हैं जो कि, अ, एमपीएल के फाउंडर हैं, उन्होंने इस बात का welcome किया है, या फिर रोनाल्ड लैंडर हैं जो कि ऑल इंडिया गेम फेडरेशन के सीईओ हैं, उन्होंने इस बात का welcome किया है, और जो लोग भी इससे जुड़े हुए हैं उन्होंने स्वाभाविक है कि इस बात का welcome किया है, क्योंकि लोगों में Online Games को लेकर के एक ही भाव आता है और वो ये है कि ये सट्टा है, ये सट्टेबाजी है, और सट्टेबाजी को जिस तरह से प्रेडिक्ट करके हमारे देश में दिखाया जाता है उस बात को सरकार अब पूरी तरह से कानूनी रूप से लेकर आ रही है, यानी कि ड्राफ्ट फॉर्मेट के साथ लेकर आ रही है। निश्चित ही इससे देश में और भी बहुत सारे स्टार्टअप्स खड़े होंगे, और उन स्टार्टअप्स की मदद से यह मार्केट और भी बूम करेगा। फिलहाल के लिए इतना ही। आपकी क्या राय है वो आप मेटी की सजेशन पे जाकर के, फाइल पर जाकर के दीजिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। यदि आपको जानकारी पसंद आई हो तो इसे जरूर लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका यूज करके आप 6 तारीख तक, ये जो मेरा रेफरल कोड की वजह से कोर्स चल रहा है जो 5 तारीख को आ जाएगा, उस पर आप पंद्रह सौ उनतालीस रुपए में, क्योंकि वन ट्रिपल नाइन का कोर्स है 6 महीने के लिए, history geography polity economy, Unacademy पर गोल है general awareness by Ankit Awasthi. यहां से जाकर के आप मेरा लाइव कोर्स ले सकते हैं। यह कोर्स 6 मंथ का है, आपको 1539 के अंदर ये उपलब्ध हो जाएगा। अंकित 10 लगाने पर 23% डिस्काउंट के साथ। लिंक कमेंट बॉक्स में दिया गया है, यदि आप चाहते हैं तो इस कोर्स को ले लें। परसों से ये क्लासेस शुरू हो रही हैं। मैं ये अश्योर जरूर कर सकता हूं कि यदि आपने ये क्लासेस पढ़ी तो आपको फाउंडेशन जो भी जीके का है, हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी इकोनॉमी का, शायद ही वो कमजोर रहे। बाकी तो भाई कई बार ज्ञान ग्रहण करने वाले पर भी होता है। मेरी तरफ से प्रयास पूरी तरह रहेगा। फिलहाल के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।